अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ वीवर्स को azziz kitchen में वेलकम। तो आज हम बना रहे हैं chicken lachhapakora, तो वो भी मेरी स्टाइल में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, मेरे पास हाफ के जी बोनलेस चिकन है, जिसको वॉश करने के लिए मैंने एक चम्मच किया है सिरके का इस्तेमाल, आधा चम्मच डाला है नमक और एक कप डाला है पानी। अब हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे वॉश कर लेते हैं। चिकन को अच्छी तरह वॉश कर लिया हुआ है। अब इसमें जाएगा एक टीस्पून नमक, वन टेबलस्पून जाएगा सुरख मिर्च का पाउडर, वन टेबलस्पून जाएगा धनिया पाउडर और वन टेबलस्पून ही जाएगा ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून जाएगा गरम मसाला पिसा हुआ, वन टीस्पून जाएगा हल्दी पाउडर, दो टेबलस्पून जाएगा लेमन जूस, थ्री टेबलस्पून जाएगा बेसन। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब हम चिकन को 20 से 25 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। व्यूअर्स, मैंने चार अदद आलू लिए हैं दरमियाने साइज़ के। इन्हें अब हम कद्दूकश कर लेते हैं। आपने आलू को इस तरह कद्दूकश नहीं करना, लंबाई के रुख पे कद्दूकश करना है और पानी के अंदर ही कद्दूकश करेंगे ताकि आलूओं का कलर ना चेंज हो। अब हम आलूओं को निकाल कर टोकरी में रखेंगे और इसे वॉश कर लेंगे और ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। आलू हमारे ड्राई हो चुके हैं। अब हम इसे बाउल में डाल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जाएगा दो टेबलस्पून बेसन और दो टेबलस्पून ही जाएगा कॉर्न फ्लोर, दो टेबलस्पून ही जाएगा मैदा, एक टेबलस्पून जाएगी दादड़ मिर्च और एक टेबलस्पून ही जाएगी काली मिर्च, हाफ टेबलस्पून जाएगा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी डाल सकते हैं।
अब हम फोर्क की मदद से मिक्स कर लेंगे।
आलू हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं और इनके अंदर मैंने ज़रा भी पानी इस्तेमाल नहीं किया। आलूओं के अंदर ही जो पानी था वही ऑब्ज़र्व हो गया है। अब हम इसके पकौड़े बना लेते हैं।
कढ़ाई को चूल्हे पर चढ़ा लिया है, फ्लेम को कर लिया है ऑन। अब इसमें जाएगा cooking ऑयल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैरिनेशन को 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसकी फिलिंग कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हाथ के ऊपर रखेंगे आलू, इसके ऊपर रखेंगे चिकन का पीस और फिर जाएंगे इसके ऊपर आलू। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें जाएंगे पकौड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आंच को मीडियम टू स्लो रखेंगे ताकि चिकन अंदर से पक जाए। अब हम पकौड़ों की साइड को चेंज कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें कितना ब्यूटीफुल कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, chicken lachhapakora हमारा रेडी हो चुका है और बहुत ही मज़े का बना है, बड़ा क्रिस्पी बना है, बड़ा स्पाइसी बना है। आप देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन अंदर से अच्छी तरह से गल चुका है और बहुत ही मज़े का बना है। बनाना बहुत इजी है। आप इसे एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।